वो ऐसे रजिस्टर थोड़ी करता है, वो मैनेजर
एक चीज़ें लगा रखी हैं, एक चीज़ उनकी मेरे का
वो एक साइड सही हो एक साइड
नहीं,
बहुत।
नमस्कार, गुड इवनिंग बेटाओं, स्वागत है आप सभी का jugal sir online classes में। तो कैसे हैं बेटाओं आप सभी लोग ऑनलाइन वाले? तो अपना यहाँ पे motor mechanic और डीजल mechanic का कंप्लीट सिलेबस चल रहा है और इसके तहत जो है अपन आ, CLUTCH पे चल रहे थे, है ना। और मंडे से आपका एक और ट्रेड स्टार्ट हो जाएगा जो कि आपका हीट इंजन बोलूँगा मैं उसको। अब कहने को तो वो हीट इंजन रहेगा, बाकी देखा जाए तो डीजल mechanic का ही सिलेबस रहता है, एक परसेंट का भी डिफरेंस उनमें आता नहीं है ना। तो अब वैसे कोई आईटीआई की ट्रेड भी नहीं होती है हीट इंजन, ध्यान रखना, हीट इंजन कोई आईटीआई की ट्रेड नहीं है। जैसे सर बता रहे थे कि आईटीआई की ट्रेड होती है, मैंने पूरा रिसर्च किया, कोई ट्रेड नहीं है। ये एक्चुअल में क्या होता है कि डिग्री डिप्लोमा वाले जो रहते हैं ना, अब वो वहाँ पे कोई मैकेनिकल नाम से ऑप्शन नहीं आता, तो डिग्री डिप्लोमा वाला फॉर्म भरता है तो हीट इंजन के नाम से ही भरता है, क्योंकि वहाँ पे सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है। जैसे हमने भी जब बीटेक में पढ़ा था तो हीट इंजन नाम से ही बुक आई थी उसकी, है ना। अब अपना अपन क्या पढ़ते हैं, अपन भी तो हीट इंजन ही पढ़ते हैं, बोलो। अपन ने पूरा अपन ने क्लासिफिकेशन किया, उसके बाद हीट इंजन को ही तो मेनली अपना यहाँ पे उष्मा ही तो प्रोड्यूस हो रही है, तो उष्मा इंजन ही तो पढ़ते हैं अपन भी। तो वही सेम सिलेबस होती है, कान इधर से पकड़ो या उधर से पकड़ो, उससे कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं, है ना। लगभग सेम पार्ट रहने वाला है। तो वो अपन एक तरीके से मैं बोलूँगा डीजल ही वापस स्टार्ट होगी आपकी। तो मंडे से अपन नया सब्जेक्ट लेंगे। आज स्टार्ट करते हैं अपना CLUTCH वाला। CLUTCH वाला बताएंगे कहाँ तक हो गया था, एक बार बताएंगे CLUTCH वाला कहाँ तक हो गया था। सिंगल प्लेट हो गया था, अब कौन सा आएगा, मल्टी प्लेट, है ना। अच्छा, CLUTCH फेसिंग नहीं हुई थी, है ना, तो हेडिंग डाली CLUTCH फेसिंग। हम्म।
अच्छा, पहले तो ये पता होना चाहिए CLUTCH फेसिंग एक्चुअल में क्यों की जाती है, हम्म, घर्षण के लिए, है ना। तो वो लिखने की जरूरत नहीं मेरे हिसाब से, लिखने की जरूरत है क्या भाई? अपन CLUTCH फेसिंग इसलिए बना रही है ताकि ये जो ग्रिप बना सके अच्छे से, है ना। और बीच में स्लॉट काटे जाते हैं, वो क्यों काटे जाते हैं? ताकि हीट रिलीज हो जाए, उष्मा स्थानांतरण हो जाए, साथ में उसका वेट भी कम हो जाए। ये इसके मेन मुद्दे थे। अब जो आपकी फेसिंग की जाती है, सबसे पहली बात ये शायद मैंने लिखवा दिया था, रिवेट की सहायता से की जाती है ना। आप यहाँ पे रिवेट के द्वारा की जाती है, तो अपन केवल यहाँ पे मटेरियल और उसके बारे में पढ़ेंगे कि रिवेट के अंदर सबसे पहले मैं बात करूँ आपकी जो नॉर्मल गाड़ियाँ आती हैं, जो आपकी लगभग आठ दस बीस लाख रुपए की रेंज वाली गाड़ियाँ आती है, इसमें एसबेस्टस एक मटेरियल होता है, है ना। एसबेस्टस मटेरियल आप किस में यूज़ करते हैं? इसके अलावा एसबेस्टस एक जगह और भी आया था, कहाँ कहाँ आया था? इंजन के अंदर अपना कहीं एसबेस्टस का प्रयोग किया था अपन ने। हम्म, आपके जो गैस्केट आते हैं, है ना, गैस्केट भी आते हैं इसके एसबेस्टस के, तो गैस्केट में अपन ने इसका जरूर यूज़ लिया था। यहाँ पे भी अपन वही गैस्केट, वहाँ पे भी तांबा मिक्स हुआ था, यहाँ पे भी अपन इसमें हल्का सा तांबा भी मिक्स करते हैं। तांबा इसलिए डाला जाता है थोड़ी मजबूती आ जाए उसमें, है ना, क्योंकि प्योर एसबेस्टस तो एक चमड़े टाइप में हो गया, लेदर, एक ऑलमोस्ट लेदर बोल सकता हूँ मैं उसको, है ना। तो लेदर इतना स्ट्रॉन्ग नहीं रहेगा, तो इसके लिए अपन इसमें तांबा भी मिक्स करते हैं ना, तांबा डालते हैं। तो लिखो CLUTCH फेसिंग सामान्यतः, अब मैंने सामान्यतः लिख दिया उसका मतलब लगभग गाड़ियों में ना, फाइबर एस्बेस्टस को मोल्ड कर बनाई जाती है। CLUTCH फेसिंग करते समय इसमें हल्का सा तांबा भी प्रयोग किया जाता है, जिससे क्या होगी, एक तो मजबूती मिलती है, साथ में अब तांबे का जो उष्मीय प्रसार गुणांक या उष्मीय जो आपका थर्मल कंडक्टिविटी होती है ना, वो भी हाई होती है, इससे आपको हीट ट्रांसफ़र में भी फ़ायदा मिलेगा ना, साथ में उष्मा स्थानांतरण भी बढ़ेगा। तो तांबे के दो पर्पज हो गए। क्वेश्चन इस प्रकार आता है कि CLUTCH फेसिंग के अंदर कौन सी धातु यूज़ की जाती है, तो आपको ऑप्शन दे देगा सोना, चांदी, तांबा, है ना, इस प्रकार एल्यूमिनियम। तो आपको ध्यान रखना है तांबा यूज़ किया जाता है ना, मेरे हिसाब से ये तो नहीं पूछेगा। उष्मा स्थानांतरण बढ़ जाता है या बढ़ता है।
और CLUTCH फेसिंग को किसके द्वारा फिक्स किया जाता है? रिवेट्स के द्वारा। लिखवाऊँ क्या है? और लास्ट लिखो, महंगी और इम्पोर्टेड गाड़ियों में, लास्ट पॉइंट, हाँ कोर, महंगी और इम्पोर्टेड गाड़ियों में कॉर्क की फेसिंग की जाती है। ऐसे जब आप सीएनजी वगैरह किट लगवाने जाओगे ना तो वहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगा इम्पोर्टेड जो किट होती है ना वो थोड़ी ज़्यादा काम की रहती है अपने इंडियन वर्जन से। अब वैसे तो अपनी इंडियन भी आती है, आजकल काफ़ी ज़्यादा चल रहा है इसका। तो एक तो आजकल तो गाड़ियाँ देने आ, मतलब ब्रांड जो है देने लग गए सीएनजी किट, साथ में इनबिल्ट देने लग गए, लेकिन बाहर से भी बहुत ज़्यादा चल रहा है आजकल, लगवा रहे हैं लोग बाग। मेरे पास भी काफ़ी बार फ़ोन आए इसके लिए, तो मैंने भी इस पर थोड़ी सी रिसर्च की थी। तो जिसमें देखा जाए तो इटली की किट जो आता है ना वो ज़्यादा ब्रांड है, जैसे लोवेटो ब्रांड आती है, है ना, इंडिया की जैसे ई ग्रीन आती है, मीज़ो आती है। लेकिन इन सब में भी आप देखोगे ना लगभग थर्टी फोर्टी परसेंट पार्ट्स इटली वाले यूज़ कर रहे हैं, वही कंपनियों के जो लोवेटो यूज़ कर रही है। क्योंकि आज भी देखा जाए ना, जैसे ईसीएम जो होता है, सबसे मेन रीढ़ की हड्डी आपका ईसीएम होता है, आपको पढ़ाया था ईसीएम इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल मॉड्यूल, पूरा दिमाग होता है आपके व्हीकल का, वो दिमाग आज भी मतलब इटली से ही वाला ही यूज़ होता है, चाहे कोई से भी ब्रांड का लगवा लो, क्योंकि मेन वही है। बाकी तो इंजेक्टर फिंजेक्टर तो कोई भी बना लेता है, वो तो इंजेक्टर हो गए है ना, डायनेमिक हो गया, रिड्यूसर हो गया, वो तो कोई भी कंपनी बना के दे देती है। नलियाँ है, पाइप है, बाकी वायरिंग होती है, बाकी कुछ है ही नहीं, है ना। और मेन आपका वॉल होता है जिसमें आप गैस फिलिंग करवाते हैं, वो वॉल भी अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। तो ये देखा जाए तो मेन ईसीएम ही होता है उसमें, है ना, जो कि आप किसी भी कंपनी का ले लो, सब में मेड इन इटली मिलेगा आपको, इंडियन तो नहीं मिलेगा। और वो ही कहीं ना कहीं आपका पिकअप वगैरह है। हालांकि आजकल एडवांसर और यूज़ भी एक नया हो रहा है फंडा, एडवांसर यूज़ करने लग गए। तो पहले जो गाड़ी दबती थी हल्की हल्की, सीएनजी जो किट लगवाते थे ना, तो फर्स्ट सेकंड गियर में थोड़ी थोड़ी दबती थी, तो उसका भी सॉल्यूशन आ चुका है, एडवांसर लगता है उसके लिए, तो वो काम कर देता है, तो वो वो वाली समस्या भी ख़त्म हो गई। इसके अलावा एक डायनेमिक भी अलग अलग पार्ट है, लगवाना चाहो तो लगवा लो, नॉलेज के लिए पता होना चाहिए। जैसे आप सीएनजी किट लगवाने जाओगे तो जो चीज़ें लगेंगी तो लगेंगी, कोई बोले सर मैं एक्स्ट्रा क्या लगवाऊँ, तो एक तो डायनेमिक होता है, एक एडवांसर होता है, जो आप चाहें तो लगवा सकते हैं। साथ में आप अपना गैस रिफिलिंग का जो जगह होता है वो आगे ना करवा के आप वहीं पेट्रोल वाली जगह करवा सकते हैं, उसमें सहूलियत रहती है ना, आगे जाके खोलना पड़ेगा उसको, है ना। इससे बेटर है ना जहाँ आपका पेट्रोल उसके साइड में ही निकलवा दो ना उसको, चार पाँच सौ रुपये का खर्चा आता है बस, चार पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा लगते हैं, तो वहीं निकलवा लो उसको। बाकी अपने रिस्क पर करवाना, बाहर से फिटिंग अच्छी दुकान पे ही करवाना है ना, बाकी कंपनी फिटेड ज़्यादा बेटर है। किसमें फ़र्क पड़ता है?
इंजन के
इंजन पे वैसा देखा जाए तो फ़र्क तो पड़ता है, भले लोग बाग इग्नोर कर देते हैं, क्योंकि जो चीज़ जिसके लिए बनी है ना वो फिर दूसरी चीज़, हालांकि देखा जाए सीएनजी गैस उससे सुपीरियर क्वालिटी है, वो होता है ना कि भाई सुपीरियर क्वालिटी उससे बेटर क्वालिटी है। सबसे पहले जब इंजन आया था ना आपका, तब गैस के साथ एयर को मिक्स करके ही बनाया था ऑटो के अंदर। ऑटो जो आपका साइकिल है, पेट्रोल इंजन की मैं बात करूँ, उसने यही किया था। उसके पास उस टाइम पेट्रोल नहीं था, उसने यही गैस को एयर के साथ मिक्स करके ही जला के इंजन चलाया था। तो कहीं ना कहीं इतनी भी प्रॉब्लम नहीं है। दूसरा प्रॉब्लम क्यों नहीं है, क्योंकि उससे सुपीरियर क्वालिटी है, पॉल्यूशन नहीं होता है, कार्बन जमा नहीं होता है, तो आपके व्हीकल को ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती। देखो डाउन क्वालिटी में क्या होता है कि कार्बन की प्रॉब्लम आती है, थोड़े दिन बाद इंजन में फंस जाता है, इंजन ख़राब होता है उसमें। इसमें इंजन ख़राब नहीं होगा, इसलिए आप करवा सकते हैं, इतना कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। हल्की फुल्की रहती है, कंपेटेबिलिटी की आती है, उसके लिए मैंने बताया ना वही एडवांसर, क्योंकि कंपेटेबिलिटी की वजह से तो पिकअप और वो डाउन जाते हैं, तो एडवांसर और डायनेमिक जो है वो अपना काम कर देते हैं वहाँ पे। मतलब फ्यूल इंजेक्शन जो होता है ना वो थोड़ा सा, उसमें थोड़ा सा आपका नुकसान होता है फ्यूल का, लेकिन वो पहले इंजेक्ट करवा देते हैं साइकिल से पहले। बाकी प्रोसीजर सारा रहता है वही, शाम चार स्ट्रोक रहेंगे, बाकी कुछ नहीं बदलेगा उसमें। फ्यूल का टाइप बदल गया बस, इंजेक्टर अलग से लगाना पड़ेगा, लेकिन डबल इंजेक्टर लगेंगे उसमें। है क्या? हाँ हाँ, मिक्स तो क्या होता है यार, वो डबल इंजेक्टर लगा देते हैं, इंजेक्टर नया आता है, दोनों वाला होता है, इधर से पेट्रोल से कनेक्ट होता है, इधर से आपका जैसे मतलब डबल होते हैं उसमें, है ना। तो इधर से सीएनजी लगी होती है, उनमें चार में चार सिलेंडर, तो चार चार इंजेक्टर लगे होते हैं, इधर से आपका पेट्रोल लगा होता है। आपका स्विच होता है, उस स्विच से अगर आपने सीएनजी किया तो इधर से सप्लाई होगी, और वो आपका ईसीएम कंट्रोल कर लेता है कौन से सप्लाई देनी है।
हो सकता है, पर डीजल वाला करवाएगा क्यों? क्योंकि मुद्दा माइलेज का फंसता है, माइलेज पेट्रोल में ही कम मिलती है, डीजल वालों को तो वैसे ही बढ़िया मिलती है। और डीजल और सीएनजी में डिफरेंस ही कितना है बताओ, सेंस बताओ मुझे भाई। डीज है हाँ नहीं हो, होने में तो हो जाएगा क्योंकि सुपीरियर क्वालिटी है ना, डीजल तो और भी लो क्वालिटी है, होने में तो हो जाएगा। लेकिन आपको अगर अच्छा बेनिफिट चाहिए तो पेट्रोल गाड़ी चाहिए। उसमें क्या होता है कि पेट्रोल का माइलेज आप पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह बीस तो टच करती नहीं है कोई भी पेट्रोल गाड़ी, कितनी हल्की ले लो आप, बारह सौ सीसी ले लो चाहे आपके पंद्रह सोलह। अब वहाँ पे जैसे आप सीएनजी यूज़ करते हैं पच्चीस से तीस चली जाती है सीधी, और डीजल के भाव में आ जाता है सीएनजी मेन, क्योंकि आजकल वैसे सीएनजी पहले सस्ता था, अब लगभग बराबर आ चुके हैं ना, आपका करीबन पाँच एक रुपये का डिफरेंस होगा। अगर 95 अगर डीजल होगा तो 90 आपका सीएनजी मिल जाएगा आपको। बाकी माइलेज उसमें भी बढ़ेगा, डीजल में कम बढ़ेगा, पेट्रोल में डेढ़ गुना हो जाता है, और उसमें लगभग एक पॉइंट एक या एक पॉइंट दो गुना होता है। हम्म, उसका कोई मतलब नहीं है। मतलब अगर आपने डीजल में लगवाया ना तो अगर आपका बीस दे रही है तो बाईस तेईस तेईस चौबीस तक हो जाएगा खींच के। पेट्रोल के अंदर अगर आपका बीस दे रही है तो तीस हो जाएगा सीधा, डेढ़ गुना होता है वहाँ पे। अगर आपकी गाड़ी सोलह का दे रही है तो चौबीस का हो जाएगा, सीधा डेढ़ गुना होता है उसमें। हाँ, ये था आपका CLUTCH फेसिंग। हेडिंग डालिए multi plate wet, sorry multi plate clutch. ये व्हाट्सएप को बंद मत किया करो बैकग्राउंड में, क्योंकि फिर से लोड होने में समय लेता है।
हम्म देखो ये मल्टीप्लेट CLUTCH है। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि भाई इसका यूज़ क्या करेंगे, क्यों यूज़ कर रहे हैं मल्टीप्लेट का, क्या ज़रूरत पड़ गई अपन को ऐसी, सिंगल प्लेट में काम नहीं चल रहा था। अब जब जैसे जैसे आपका व्हीकल का साइज बढ़ता जाएगा, यानी मैं हैवी अर्थ मूविंग ऑब्जेक्ट की अगर मैं बात करूं, जैसे आपके ट्रक हैं, बसेज हैं, अब इनका लोड इतना होता है कि सिंगल प्लेट ना लोड नहीं ले सकती भाई, हैं पचास आदमी को बिठा के और वो गाड़ी पूरी दस क्विंटल की, उसको एक प्लेट कवर कर सकती है क्या? इतना लोड नहीं ले सकती। तो उसके लिए फिर अपन को क्या करना पड़ेगा, या तो बहुत बड़ी प्लेट यूज़ करो आप, जो कि फिजिबल नहीं है। बड़ी प्लेट आपको पता है इनर्शिया बढ़ाएगी, है ना, वो अपन चाहते नहीं है। तो अपन क्या करें, आप मल्टीपल यानी एक के पीछे एक बहुत सारी CLUTCH लगा के अपन उसको काम करवा सकते हैं। तो यहाँ पे वही कॉन्सेप्ट रहेगा आपका, दिख रहा होगा यहाँ पे रबर ऑयल रिंग लगी, उसके बाद फिर ड्रिवन प्लेट, फिर ड्राइव प्लेट, फिर ड्रिवन प्लेट, फिर ड्राइव प्लेट, फिर मतलब वही पूरा जो होता है ना समूह, समूह मतलब इधर आपकी CLUTCH, बीच में डिस्क, इधर आपका प्रेशर प्लेट, कॉम्बिनेशन वही रहेगा, एक के बाद एक जोड़ते, दो चार पाँच जितनी भी आप जोड़ सकते हैं, जितनी ज़रूरत है उस आधार पे अपन कवर करते रहेंगे। तो लिखो इसके अंदर, बड़ी बड़ी गाड़ियों, बड़ी बड़ी गाड़ियों में या अर्थ मूविंग मशीनों में, बड़ी बड़ी गाड़ियों या अर्थ मूविंग लिख लोगे ना, इसके अंदर बहुत बड़े बड़े ट्रक्स आ जाते हैं आपके ना। बड़ी बड़ी गाड़ियों में या अर्थ मूविंग मशीनों में ज़्यादा लोड होने के कारण सिंगल प्लेट फिसलती है, इसलिए इनमें मल्टी प्लेट्स का प्रयोग किया जाता है।
ताकि ज़्यादा पावर गियर बॉक्स को भेजी जा सके। लिख लिया। अब एक अगर आपने मान लो कम प्लेट यूज़ भी की तो फिर आपको एक समस्या आने लग जाती है इसमें। एक तो ये स्लिप करने लग जाएगी और थोड़े दिन बाद आपको उसके अंदर प्ले, इसके अंदर एक समस्या होती है CLUTCH प्ले। समझते हो CLUTCH प्ले क्या होती है? ये इसकी समस्या मैं करवाऊंगा आपको। CLUTCH प्ले होती है मतलब इसमें जो मेन प्रॉब्लम आएगी ना वो प्ले की आती है। प्ले का मतलब क्या होता है कि आपकी CLUTCH जो होती है ना, जो स्प्लाइन शाफ्ट और उसमें फंसी रहती है ना, उसमें हिलने लग जाती है, मतलब वो घिस जाने की वजह से जो स्प्लाइन कटे होते हैं ना उसके अंदर, जो दांते कटे होते हैं वो घिस जाते हैं, तो बिना मूवमेंट के वो इतना रोटेट कर जाती है, मतलब ऐसे ऐसे हिलने लग जाती है। तो ये जो समस्या है ये क्या कहलाती है आपकी? प्ले कहलाती है ना। इसके लिए आपको फिर या तो स्प्लाइन हब चेंज करना पड़ेगा या शाफ्ट चेंज करनी पड़ेगी। तो या फिर अगर अपन ज़्यादा उस पर लोड डालेंगे तो वो धीरे धीरे घिस जाएंगे, जल्दी घिस जाएगी मतलब एक तरीके, तो प्ले की समस्या उसमें आएगी। दूसरा आप एक और चीज़ देखो, इसमें CLUTCH फेसिंग चेंज हो जाएगी मल्टीप्लेट के अंदर, फास्फोरस ब्रोंज की हो जाएगी, ये इंपॉर्टेंट है, लिखो। इसमें एसबेस्टस की ना होके किसकी होगी? मल्टीप्लेट CLUTCH में फेसिंग एसबेस्टस की ना करके फास्फोरस ब्रोंज।
साथ में ये जो मल्टीप्लेट CLUTCH होती है, इन प्रत्येक प्लेट के बीच में, है ना, मल्टीप्लेट CLUTCH में प्रत्येक प्लेट के बीच एक अतिरिक्त प्रेशर प्लेट का प्रयोग किया जाता है, अतिरिक्त, ताकि ताकि फ्लाईव्हील पर लगे पैगों पर पैगों पर आगे पीछे जा सके। समझते हो ये फ्लाईव्हील पे पैग क्या होते हैं? फ्लाईव्हील पे वो जो बाहर निकले होते हैं ना भाई, उन्हीं पे तो फिक्स किया जाता है ग्रिप करने के लिए। पैग मतलब कुछ ऐसे फ्लाईव्हील कहाँ है फ्लाईव्हील, मतलब ऐसे ऐसे थोड़े थोड़े डंडे बाहर निकले होते हैं, उन्हीं में ही प्लेट फंसाई जाती है उन पैगों के अंदर। तो बीच बीच में एक डिस्क लगाई जाती है ताकि इनको पकड़ के रख सके, इधर उधर ना भागे, पूरी की पूरी एक साथ ही काम करे। तो उन पैगों में फंसाने के लिए आप या आगे पीछे जाने के लिए अपन किसका प्रयोग करेंगे? Pressure plate. प्रेशर प्लेट बोल दो, कोई भी साधारण डिस्क बोल सकते हैं अपन, क्योंकि उस पर प्रेशर तो अप्लाई हो गई, तो प्रेशर प्लेट बोल दिया उसको। हम्म, peg, peg, P E G S, peg बोलते हैं उनको, peg, P E G S, pegs, क्योंकि काफ़ी सारे होते हैं उस पर बाहर निकले होते हैं, उनमें प्लेटें डाली जाती है, एक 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 करके ऐसे होल कटे होते हैं, इनमें सारी फिट हो जाती है जाके उधर।
बाकी मैकेनिज्म वही तीनों की तरीके से, यानी आप स्प्रिंग के द्वारा ऑपरेट कर सकते हो इनको भी, आप डायफ्राम से भी ऑपरेट कर सकते हो, या फिर आप छोटी छोटी स्प्रिंग, वही मैकेनिज्म सेम रहेगा, है ना। बस ये कि अतिरिक्त प्लेट का प्रयोग कर लिया जाता है यहाँ पे। नेक्स्ट कौन सा आपका? Multiplate wet CLUTCH. अच्छा एक बात तो, सिंगल प्लेट के अंदर वेट CLUTCH क्यों नहीं आया? सिंगल प्लेट वेट CLUTCH क्यों नहीं आया? मल्टीप्लेट वेट CLUTCH क्यों आया? सिंगल प्लेट वेट CLUTCH क्यों नहीं आया? मल्टीप्लेट वेट CLUTCH ही क्यों पढ़ रहे हैं अपन? सिंगल में तो नहीं आया वेट CLUTCH. वेट मतलब क्या होता है? गीला। गीले का मतलब यहाँ पे अपन उसको ऑयल में डुबोएंगे, तो सिंगल प्लेट के अंदर ऑयल में क्यों डुबोने की जरूरत नहीं पड़ी थी? देखो सिंगल प्लेट में इतना उष्मा प्रोड्यूस नहीं होती है जितना कि, क्योंकि यहाँ देखो कि आप पाँच दस प्लेट लगाओगे तो उष्मा तो बहुत ज़्यादा बनेगी ना, तो भैया इनको ठंडा भी तो रखना है, तो इसलिए मल्टी प्लेट में ही ज़रूरत पड़ती है आपको CLUTCH जो आपका ऑयल होता है उसमें डुबोने की, है ना। तो इसीलिए टॉपिक अपन पढ़ रहे हैं मल्टी प्लेट के अंदर, सिंगल प्लेट के लिए आता भी नहीं है ना। लिखो, इसकी कार्यविधि भी मल्टी प्लेट CLUTCH की तरह ही होती है। इसकी कार्यविधि भी मल्टीप्लेट, मल्टीप्लेट जो अभी ऊपर पड़ी है ना उसकी बात कर रहा हूँ। इसकी कार्यविधि भी मल्टीप्लेट CLUTCH की तरह ही होती है। अंतर केवल यह होता है कि इसकी कार्यविधि भी
इसी में लिखना है क्या मल्टीप्लाई?
इसमें इस अरे यार कहाँ गया,
यही मैं सोच रही हूँ इसमें
हेडिंग नहीं डाली मैंने, अरे यार <laughs> सॉरी, मुझे लगा हेडिंग डाल दी मैंने।
नहीं, इसमें लिखना नहीं, नहीं, इसमें लिखना है।
ये जगह छोड़ देना है टॉपिक आ जाए। तो पेज चेंज नहीं करना।
इसमें लिखना है वो आपको।
लिखो इसमें, इसकी कार्यविधि भी मल्टीप्लेट CLUTCH की तरह ही होती है। अंतर केवल यह होता है कि इसमें CLUTCH प्लेटें और प्रेशर प्लेट, अंतर केवल यह होता है कि इसमें CLUTCH प्लेटें और प्रेशर प्लेटें तेल में डूबी होती हैं। नेक्स्ट पॉइंट लिखो, तेल का प्रयोग दोनों प्लेटों को ठंडा रखने के लिए किया जाता है। और ये वैसे तो डूबी रहती है लेकिन प्लेटों के मध्य में नहीं आती है, इन दोनों के बीच में नहीं आता है। ये तभी आता है बीच में जब डिसएंगेज होती है। जैसे डिसएंगेज होगा गैप बनेगा उनमें ऊपर तक, ताकि सारों को ठंडा कर दे एक बार। फिर जैसे आप अंगेज करते हो वापस निकल जाता है, वहाँ पे बिल्कुल भी ऑयल नहीं बचता है। तो ये चीज़ लिख लो कि इसमें नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट एरो डाल के लिखना कि इसमें CLUTCH को डिसएंगेज करते हैं तब, इसमें CLUTCH को डिसएंगेज करते हैं तब उनके मध्य, उनके मध्य ऑयल या तेल भर जाता है, तो उनके मध्य तेल भर जाता है। और जैसे ही अंगेज करते हैं, और जैसे ही अंगेज करते हैं तो ये तेल वापस निकल जाता है।
जैसे ही एंगेज करते हैं तो यह तेल निकल जाता है। अब एक इम्पोर्टेंट लाइन आ रही है आपकी, क्या होता है कि जैसे ही तेल निकलता है तो तेल थोड़ी देर तो उसको लुब्रिकेशन का काम कर देता है हल्का सा, तो इस वजह से एंगेजमेंट में समय लगता है, हल्का सा ज़्यादा टाइम लगता है एज कंपेयर टू ड्राई की बात करूँ, ड्राई या फिर आपने ऊपर जो CLUTCH पड़ी थी ना, तो यहाँ पे क्या होता है क्योंकि एक स्मॉल इंस्टेंट की मैं बात करूँ तो जैसे चलो निकल तो जाता है ऑयल, लेकिन थोड़ा बहुत तो लगा रहेगा ना, तो वो तो फिसलाएगा ना उसको, तो यहाँ पे प्रॉपर एंगेजमेंट होने में समय लगता है। तो ये चीज़ लिख लो, मल्टीप्लेट वेट CLUTCH में नेक्स्ट पॉइंट बना के लिखो, मल्टीप्लेट वेट CLUTCH को एंगेज होने में थोड़ा समय लगता है, को एंगेज होने में थोड़ा समय लगता है, बराबर है। अब हेडिंग डालिए हाइड्रोलिक ऑपरेटेड CLUTCH. हिंदी में क्या बोलते हैं? हिंदी में भी हाइड्रोलिक ही बोलते हैं। अब अगर हाइड्रोलिक शब्द का यहाँ पे प्रयोग हुआ है तो हाइड्रोलिक का मतलब बता दो मुझे। एक शब्द होता है न्यूमेटिक, एक होता है हाइड्रोलिक। कोई बता सकता है क्या हाइड्रोलिक शब्द का मतलब क्या होता है? मेरे को इस शब्द का, ये एक साइंटिफिक वर्ड है, ध्यान रखना, ऐसे एक न्यूमेटिक भी होता है।
देखो प्रत्येक शब्द का कोई ना कोई आपको जहां पे भी ये हाइड्रो वर्ड नजर आ जाए, हाँ हाँ बहुत बढ़िया,
ये
मतलब वो लिक्विड से संबंधित पद आएगा। लिख के ले लो कोई भी चीज, हाइड्रोमीटर, हाइग्रोमीटर, ये जितने भी मीटर लगा दी उनके आगे जब भी हाइड्रो लग गया तो समझ लेना कि वहां से कोई ना कोई पानी से ताल्लुकात होगा। और जहां पे न्यूमेटिक लग गया वहां एयर से संबंध मिलेगा आपको, हंड्रेड एंड वन परसेंट बोल रहा हूं, गारंटी दे रहा हूं। जैसा आप इंग्लिश में देखते हो जिसके भी पीछे फोबिया लग जाता है, फोबिया डर, मतलब वो किसी डर को बताता है। जिस भी शब्द के पीछे फोबिया लगा दोगे ना, मतलब वो इंसान उस चीज से डरने लग, डरने वाली चीज होता है उसका मतलब। तो फोबिया शब्द का मतलब ही डरना होता है। सेम आपका हाइड्रो का मतलब ही पानी, क्योंकि ये पानी का साइंटिफिक नेम है। आप गूगल पे सर्च करोगे पानी का साइंटिफिक नेम हाइड्रो ही है, एयर का न्यूमेटिक, न्यूमेटिक आएगा इससे संबंधित। तो ये दो शब्द थोड़ा ध्यान रखना, बार बार पाला पड़ेगा आपका, है ना। इससे पहले भी पढ़ चुका आपका, कहाँ पढ़ा था?
ये हाइड्रो
एच, आपको मैंने एच ई यू आई पढ़ाया था। अब आधो सौ की परखच्चे इसलिए उड़ गए क्योंकि इसकी फुल फॉर्म मैंने बताई थी, बहुत इंपॉर्टेंट है और याद नहीं रहती है क्योंकि इसमें बीच में कुछ और भी ऐड हो जाता है। याद आया कुछ? सी आर डी आई भी पढ़ाया था आपको, ये तो पता होगा आपको क्या होती है। एक एम पी एफ आई भी पढ़ाया होगा आपको मैंने। अरे दोस्तों भूल गए क्या?
कॉमन रेल डायरेक्ट
बहुत बहुत बढ़िया, कॉमन रेल डायरेक्ट इंजेक्शन। और एम पी एफ आई सिस्टम क्या होता है? शायद तुमने पढ़ा था, आ गए थे तुम। मल्टी पॉइंट फ्यूल इंजेक्शन। अब मुद्दा ये फंसता है एच यू आई, ये तो और बहुत बार आया हुआ है क्योंकि इसमें कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो कि इसमें है ही नहीं। Hydraulically actuated electronically controlled unit injection system, अब इसमें एक्चुएटेड अलग आ गया, इलेक्ट्रॉनिकली अलग आ गया ना, तो इसलिए थोड़ा सा hydraulically actuated electronically controlled extra आ गया, सी नहीं है इसमें देखा जाए तो, एक्चुएटेड का ए नहीं था यहाँ पे, तो इसलिए थोड़ा सा ये इंपॉर्टेंट एग्जाम में यही आएगी आएगी तो hydraulically actuated electronically controlled unit injection system, आगे सिस्टम वो भी और लगा, तो वहां पे भी ये पूरा का पूरा सिस्टम ऑयल से ही ऑपरेट हो रहा था। जितने भी आपके जैक आते हैं ये सब ऑयल से ही है ना, और आपके जितने भी ये ट्रॉली ट्रॉले, ये जो ट्रैक्टर बड़े ट्रॉले उठाने वाले होते हैं ना, इनमें भी ऑयल ही यूज़ कर रहे हैं, ये भी हाइड्रोलिक सिस्टम ही होते हैं सब। क्रेन देख लो, हाइड्रोलिक क्रेन आती हैं, सब इसी पे ऑपरेटेड होती हैं।
हाँ, अब हाइड्रोलिक आ गया सिस्टम तो कहीं ना कहीं अपना लिक्विड से पाला पड़ेगा, यानी यहाँ पे ऑयल का प्रयोग करेंगे, चाहे आप ब्रेक ऑयल का यूज करो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब देखा जाए तो यहाँ पे दो सिलेंडर यूज किए जाएंगे। एक तो होगा आपका जैसा ब्रेक की प्रणाली होती है ना, सेम ब्रेक के अंदर दो सिलेंडर होते हैं, मास्टर सिलेंडर और टेंडम सिलेंडर। यहाँ पे भी एक मास्टर सिलेंडर लगा होता है और टेंडम की जगह स्लेव, उसको नाम बदल दिया, हालांकि काम सेम है, काम सेम है। वहां पे भी टेंडम का ये काम है, जहां भी यहाँ पे स्लेव, उसका नाम बदल दिया बस। बाकी देखा जाए एज ए टीज प्रक्रिया, अगर जिसने ब्रेक पड़ रखा है सेम प्रोग्राम होता है। अब बोलोगे सर कि इसकी क्या जरूरत पड़ी, कोई मुझे बता सकता है कि उससे काम चल तो रहा था अपना, क्या दिक्कत है? मल्टी प्लेट सिंगल प्लेट उनसे काम चल तो रहा था। सबसे मेजर जो इसका यूज है ना हाइड्रोलिक का, तब है जब इंजन पीछे हो, इंजन पीछे हो, CLUTCH आगे है, बंदा यहां से वहां तक भैया पूरा दो चार आदमी लग के CLUTCH चेंज करनी पड़ेगी <laughs> क्योंकि इतनी इतना अगर मैकेनिकल आप मैकेनिज्म यूज करोगे, कोई मतलब वैसा आप शाफ्ट वगैरह यूज करोगे तो ये बहुत ताकत लगानी पड़ेगी उसके लिए। तो आपको इतनी लंबी, जैसे आपकी लो फ्लोर बसेज हैं वो तो बहुत लंबी होती है और पीछे इंजन और होता है, तो भैया उसकी ऑपरेट को, उसकी CLUTCH को ऑपरेट करने के लिए तो महाभारत हो जाएगा। हाँ हाँ, CLUTCH के लिए दो बंदे और हायर करने पड़ेंगे उनको, है ना। तो उसको सॉर्ट आउट करता है भैया ये सबसे मेन एडवांटेज कि भैया कहीं इंजन टिका दो, चाहे दूसरी गाड़ी में लगा दो इंजन, क्योंकि <coughs> सॉरी है कितनी भी दूरी हो कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
दूरी तय कितनी भी हो
हाँ भाई ब्रेक, ब्रेक आपका, मैं वो बता रहा हूँ जिसने ब्रेक, क्योंकि भैया चारों टायर के ब्रेक ऑपरेट होते हैं एक, और आप हल्का सा प्रेस करते हैं उसी में लग जाता नहीं लग जाता बताओ, और कहाँ पीछे वाला टायर कहाँ आगे वाले टायर, सब अलग अलग होते हैं। तो इसलिए जहां पे भी आपका जहां पे डिस्टेंस आ जाए तो मैकेनिकल या कोई मैकेनिज्म यूज नहीं करना है अपन को, सीधा हाइड्रोलिक पे आना उठा के, एयर पे भी नहीं आएंगे अपन, न्यूमेटिक पे भी नहीं आएंगे, अपन आएंगे हाइड्रोलिक। कारण उसके पीछे है क्योंकि जो लिक्विड जो होता है ना, लिक्विड या आपका कोई भी लिक्विड हो, द्रव जो होता है वो इनकम्प्रेसिबल होता है, यानी इसको आप कंप्रेस नहीं कर सकते।
अगर आपने एक ऐसे इधर से अगर लिक्विड को इधर से बंद कर दिया और इधर से आप धक्का लगा रहे हो, फ्यूल कभी नहीं दब सकता, पाइप ही फट जाना तुम्हारा। लेकिन फ्यूल को कोई दबा नहीं सकता, कोई ताकत नहीं है जो उसको दबा के दिखा दे। करके देख लेना एक्सपेरिमेंट। तो तो ये इसी प्रॉपर्टी का फायदा उठा के अपन लोग इसका सबसे ज्यादा यूज कर रहे हैं। ये अपनी बड़ी, अब कितनी बड़ी बड़ी क्रेन होती है, क्या क्या उठा देते हैं, पूरी की पूरी बिल्डिंग उठा के रख देती हो। तो इसी प्रॉपर्टी का फायदा उठा के, तो इतनी ताकत है इस लिक्विड में आपके कि जितना इंपैक्ट, जितना फोर्स इधर लगाया ना, उतना ही उधर ट्रांसमिट कर देगा ये। अगर इधर से आपने पांच न्यूटन मिलाया ना तो उधर पांच न्यूटन ही मिलेगा, चार पॉइंट नौ भी नहीं मिलेगा आपको, पांच ही मिलेगा। और इसी का सबसे बढ़िया, तो अपन क्या करते हैं यहाँ पे, जो आपका CLUTCH पेडल होता है वहां पे एक मेन सिलेंडर लगाते हैं जिसमें फ्यूल, अब देखो ये क्या होता है कि मास्टर सिलेंडर में फ्यूल अतिरिक्त रखा जाता है, इसलिए इसका नाम मास्टर पड़ गया। और वहां अपन बस जितना काम का है वही रखा जाता है, बाकी उसको कोई, यहाँ पे देखो अपना ये एक्स्ट्रा एक टैंक भी लगा दिया, रिजर्वर भी लगा दिया कि कभी कभार लीकेज हो जाए तो ऊपर से नीचे आ जाए। तो यहाँ पे अपन जैसे ही पेडल दबाएंगे, इधर वही पिस्टन सिलेंडर असेंबली होती है इनके अंदर, इनके अंदर पिस्टन लगे होते हैं। जैसे ही अपन दबाते हैं पिस्टन दबता है, पिस्टन दबता है तो ये इस ऑयल को धक्का मारता है, ऑयल धक्का मारेगा, ऑयल सीधा इसको धक, इस इधर भी एक पिस्टन लगा हुआ है देखो, है ना, ये देखो एक ये आपका पिस्टन है और इससे आप, इससे आपका ये रिलीजिंग फॉर्क और वो जोड़ दिया आपका। और जैसे ही इसमें स्लेव सिलेंडर में इधर से धक्का आएगा तो वो सेम धक्का यहाँ पे आके इस पिस्टन पे मारेगा और इसको पिस्टन में मारते ही इधर आएगा, इधर आते ही ये चीज अंदर जाएगी, अंदर अंदर जाते ही आपकी जो CLUTCH प्लेट है सेंटर में दबेगी, बाहर से निकलेगी, बाहर से निकलेगी तो ये आपकी रेड कलर की प्रेशर प्लेट होती है जिसको ये बाहर की तरफ धक्का दे देगी, है ना। ये जैसे ही इसको दबाएगी तो ये चीज बाहर की तरफ निकलेगी इसकी, और बाहर की तरफ निकलते ही वो ये वाली प्रेशर प्लेट है, थ्री डी में ये नहीं दिखाया, बाकी पूरी राउंड है ये, इसको बाहर की तरफ निकाल देती है हल्का सा, ताकि ये डिसएंगेज हो जाए, ये इधर आ जाए लाइनिंग आपकी। बाकी सब में मैकेनिज्म सेम, यहां तक, यहां तक आपका सेम है जो पढ़ा था आपने, बस ये एक्स्ट्रा हो गया यहाँ पे। अच्छा एक और चीज बता दूं आपको, सिंगल प्लेट मल्टी प्लेट के बजाय इसमें CLUTCH पेडल बहुत स्मूथ होता है, बहुत कम ताकत की जरूरत पड़ती है, हल्का सा इशारे से काम हो जाता है इधर, उधर नहीं होता है इतना, उधर आधी CLUTCH तो आपकी फ्री जाती है, आधी के बाद लगना स्टार्ट होती हो।
पुरानी गाड़ियों में
हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन अब की पिकअप देखना तुम, ये अभी जो लेटेस्ट में पिकअप और एक वो आता है मेटाडोर आती है, आपने नाम सुना हो तो, उनमें सबसे ज्यादा, क्योंकि वो थोड़े हैवी टाइप के व्हीकल होते हैं। अरे वो बीच पिकअप पीछे से खाली होती है, बड़ी होती है थोड़ा सा, वो पिकअप से हल्की सी बड़ी होती है, वो पीछे पूरा खाली रहता है जैसे आपका पिकअप का रहता है ऐसे ही, बड़ा नहीं होता है कि बड़ा व्हीकल होता है, मेटाडोर बोलते हैं उसको, यार तुमने नहीं देखी कभी, मेटाडोर बोलते हैं उसको, टाटा का ही आता है वो भी। कमाल है, तुमने मेटाडोर नाम नहीं सुना।
आज गूगल सर्च करना फिर तो। अब तो आ गए, अब तो ट्रैक्टर वैक्टर सब में देने लग गए, नहीं पहले तो बड़ा कॉम्प्लिकेटेड था, अब तो ट्रैक्टर के अंदर पावर स्टेयरिंग आ गई। पहले तो पूरा इंसान को घूमना पड़ता था, आज के कोई पाँच सात साल पहले की बात करूँ तो मैं, अब तो हल्का हल्का ही हाथ से हो जाता है। अब तो सारे हाइड्रोलिक आ गए, अब तो बात ही नहीं कर, अब तो लगभग लगभग सब व्हीकल। क्या?
टाटा चार सौ सात में तो बोलते हैं।
हाँ हाँ नहीं, छोटी पिकअप, हाँ टाटा चार सौ सात मेटाडोर बोलते हैं, सही बोल रहे हैं। और पिकअप थोड़ी छोटी आती है, लेकिन शायद उसको भी तो चार सौ सात ही बोलते हैं, पिकअप को भी।
पिकअप के
इस, इसको अपन ऐसा करेंगे, लिखेंगे कल, है ना, कल। अच्छा, इसके अलावा आपका फिर ऑटोमेटिक बचेगा एक, आपको मैं थोड़ा सा सीवीटी वाला फंक्शन भी समझाऊंगा ना। एक्चुअल में अभी ऑटोमेटिक भी आएगा, ऑटोमेटिक जिसको अपन सेंट्रीफ्यूगल भी बोला था। पहले जो आपकी स्कूटी आती थी ना, या फिर आपके जो ऑटोमेटिक व्हीकल आते थे उनमें यूज़ होता था, लेकिन आजकल ये वाला फंक्शन यूज़ करने लग गए। ये थोड़ा सा करंट टेक्नोलॉजी है जिसको अपन पढ़ेंगे, सीवीटी मैकेनिज्म। आपके एक्टिवा पे लिखा आता है, ध्यान से देखना कभी। ये फोर जी एक्टिवा आई थी ना, उसके बाद से अप्लाई कर दिया था इन्होंने सीवीटी। फाइव जी है तो उस पर देखना कहीं सीवीटी लिखा होगा इसके एक्टिवा पे, है ना। ये ऐसा मैकेनिज्म है भैया, ना CLUTCH का यूज कर रहे हैं यहाँ पे, ना गियर, दोनों ही हटा दी, दोनों ही हटा दी, बस एक पुली है और एक बेल्ट है, उसी की सहायता से काम करेंगे अपन। यहाँ पे जो पुली यूज की जाती है ना, वो वेरिएबल, मतलब अपना डायमीटर कम ज़्यादा कर सकती है, बस उसी का, उसी का आधार पे गियर शिफ्टिंग होगी बस। और मतलब गियर शिफ्टिंग तो नाम ही नहीं बोलूँ क्योंकि गियर तो है ही नहीं, है ना। तो अभी आपकी जो स्कूटी आ रही है उनमें कोई गियर नहीं है, कोई भी CLUTCH नहीं है। आपकी अभी जितनी भी ऑटोमेटिक कार आ रही है उनमें कोई गियर नहीं है, कोई CLUTCH नहीं है। इंपॉर्टेंट हो जाता है, ध्यान रखना। उनमें पूछे कौन सी टेक्नोलॉजी होती है तो सीवीटी। अब इसके बारे में अपन कल पढ़ेंगे अच्छे से। सीवीटी का थोड़ा सा देख के आना, थोड़ा सा मेहनत करना। बुक में तो नहीं मिलेगी, गूगल ही बताएगा, बुक में तो शायद ही मिले सीवीटी मैकेनिज्म। हम्म।